आपने आपको अपडेटेड रखिए आज की हेडलाइन्स लूनार रिबूट डेब्यू के कुछी घंटो के बाद 70% से जाधा गिर गया शीब में वेल की रूची के वृद्धि के कारण शीबा एनू के लाज्ट रांजेक्शन्स में 122% की बढ़त देखी गई तीन दिनों में 18.9 मिलियन डॉलर से भी अधिक के एवी टोकन्स सेल किये गए शीबार्मी ने 509 मिलियन शीबा इनू टोकन्स को बर्न किया क्या क्योंकि वेल होल्डिंग्स में 11% की गिरावट देखी गई बैंक ओफ रेश्या ने सैंशन्स के कारण डिजिटल रूबल को जारी करने के प्रयास को तेजी दी पर्यागवे में 4012 के वोट के माध्यम से क्रिप्टो रेगुलेशन बिल को सैंशन किया हुया चाइनिज क्रिप्टो रेगुलेशन एनेटी गेमिंग अप को मेंलेंड यूजर्स को ब्लॉक करने के लिए फोर्स करता है यूनियर सीटी ओफ साव पावलों और मेटावर्स में रिसर्च करेगी सेंटरल बेंक ओफ इंडिया डिजिटल रूपी के लिए ग्रेडेड अप्रोच की योजना बना रही है न्यूज एटिंग के अकॉइड तेथर ने मेक्सिको में एक नया स्टेबल कोईन लॉँच किया बॉस्टन स्टित, बुल्फ एन अम कंपणी अब अपने सर्विसेज के लिए लोज कोईन, शीबा एनो और अन्य क्रिप्टो करंसी को एक्सेप्ट करेगी रशिया इंटरनेशनल पेमेंट्स के लिए क्रिप्टो करंसी को मनजूरी देने पर विचार कर रही है एक अनुमान से ये पता चलता है कि रशिया में क्रिप्टो माइनिंग के लिए इलेक्टरिसिटी का टोटल 2% इस्तमाल किया जाता है टेराफॉर्म लैप्स ने शनिवार की शुरुआत में टेरा ब्लॉक्चेन का एक नया वर्जन टेरा 2.5 को लॉंच किया जिसमें न्यूली मिंटेट लूना टोकन्स थे कोईन मर्केट के अप दरा संचालित किये अपरों के अनुसार लगबग 12 गंटे बाद लूना 2 ने अपने इनिशल मुल्य का लगबग 73% गिरा दिया और अब वह अराउंड 5.18 डॉलर के उपर कारोबार कर रहा है जिसकी वैल्यू पहले 19.54 डॉलर तक पहुच गई थी इंटो दे ब्लॉप डेटा के अनुसार पिछले 24 गंटों में शीबा एनू वेल अधिक सक्रियों हो रही है जिसमें बड़े लेंदेन में 122% की वृद्धी हुई है टॉप 100 शीबा एनू धारवकों को वेल्स्राट के विशलेशन से ये पता चलता है कि क्रिप्टो वेल्स के एक्टिव एड्रेसेस में 8.28% की वृद्धी हुई है जिसके वाज़े से बड़े ट्रांजक्शन में भी बड़ोत्री देखी गई है क्रेश के बाद से एवी 38.38% की रिकवरी कर चुका है लेकिन पिछले 72 घंटों में ट्रेंट रिवर्स हो गया है क्योंकि अल्ट को फिर से 13.42% से गिर गया है और इनसे एवी को एक मैने के भीतर दूसरी बार 100 डॉलर की निशान से नीच ला दिया है अभी एवी 94 डॉलर पर ट्रेड कर रहा है एवी इस मैने में तीसरी बार अपने 112 डॉलर के रिजिस्टन्स को सपोर्ट में बदलने में फेल हुआ है शिब बन ट्रेकर ने ये बताया है कि पिछले 24 घंटों में एक आश्यर जनेक half billion Shiba Inu tokens को burn कर दिया गया है और उसे circulating supply से बाहर कर दिया गया है इस बिच top 100 ETH Wales के portfolio में SHIB holding का percentage 11% से नीचे गिर गया है और पिछले 24 घंटों के भीतरकुल 508 million Shiba Inu tokens को burn किया गया जिसको हसिल करने के लिए 15 transactions किये गया Central Bank of Russia ने Western sanctions को जवाब देने के लिए Digital Rubles को विकसित करने में तीजी लाई है Monetary Authority अब मुल रूप से यूजना के अनुसार 2024 के बावजुट 2023 की शुरुवात में ही राश्ट्रिय फियाट के एक नए वर्जन के साथ लें दिन करने का इरादार रखती है Health Envador और Central African Republic ने Bitcoin को कानूनी Entity के रूप में मंजूरी देने के बाद परागवे जैसे अन्य राश्ट्र इस यूनिक एसेट क्लास के लिए Niyomo को पकड़ने और लागू करने की जल्ब में है अपनी सस्ती electricity और crypto friendly बातावरन के कारण परागवे एतिहसिक रूप से cryptocurrency mining कारियों के लिए एक mining heaven के रूप में देखा जाता है चायना के crypto विरोधी Niyomo ने कतित तोर पर NFT गेम स्टेपिन को 15 जुले से mainland users को exclude करने के लिए मजबूर कर दिया है गोशना के कुछ समय बाद ही स्टेपिन के in-game cryptocurrency में 38% की गिरावट देखी गई एक report के अनुसार South Paulo University नामक एक Brazilian University near future में Metaverse के अंदर research करेगी USP के official website के अनुसार human behavior, 3D modeling psychology और augmented reality और virtual reality devices की effectiveness पर ये research की जाएगी जाएफ फुल पाद हुआएगर चार्वार्व से त Such a जाएगर बाद है और कि जाएगर झाएगर्वेस पर भाद है